इराक में जनता विद्रोह पर उतर आई है। इराकी प्रदर्शनकारी बगदाद में संसद भवन में घुस गए हैं। बगदाद में हजारों इराकी भ्रष्टाचार और कुशासन का विरोध कर रहे हैं और संसद भवन में तोड़फोड़ मचा दी है। प्रदर्शनकारी पूर्व मंत्री और पूर्व प्रांतीय गवर्नर मोहम्मद शिया अल सुदानी की उम्मीदवारी का विरोध कर रहे हैं, जो प्रीमियर के लिए ईरान समर्थक समन्वय ढांचे की पसंद है। बड़ी गिरावट के बाद एक फिर से सोने चांदी की कीमत में उछाल देखा जा रहा है। एमसीएक्स के मुताबिक आज वायदा में 24 कैरेट के 10 ग्राम सोने के भाव एक सौ इक्यावन रुपये शून्य दशमलव तीन शून्य फीसदी बढ़कर पचास हजार सात सौ पैंतीस रुपये हो गया है। स्पॉट पर 24 कैरेट के 10 ग्राम शुद्ध सोने का भाव पचास हजार छह सौ अस्सी रुपये है। वहीं 22 कैरेट के 10 ग्राम सोने का भाव छियालीस हजार चार सौ पचास रुपये है। वहीं चांदी के वायदा की कीमत एक सौ छियानवे रुपये या शून्य दशमलव तीन छह फीसदी बढ़कर चौवन हजार नौ सौ ग्यारह रुपये प्रति किलोग्राम हो गई है। देश की सबसे बड़ी मल्टीप्लेक्स चैन चलाने वाली कंपनी पीवीआर ने टिकटों के दाम में बढ़ोतरी करने का फैसला किया है। पीवीआर के सीईओ गौतम दत्ता ने कहा कि बढ़ती हुई महंगाई, लेबर कॉस्ट में इजाफा होने और रिडेवलपमेंट की लागत बढ़ने के कारण टिकटों के दाम में तेईस फीसदी तक की बढ़ोतरी हो सकती है। यूपीएसटीएफ को बड़ी सफलता मिली। कुख्यात अपराधी भूपेंद्र बाफर को गैंगस्टर मामले में मेरठ से एसटीएफ ने गिरफ्तार किया। उसके खिलाफ कई जिलों में कई अपराध के मामले दर्ज हैं। समाजवादी पार्टी नेता सांसद आजम खान के ड्रीम प्रोजेक्ट जौहर विश्वविद्यालय को शत्रु संपत्ति बताकर जिला प्रशासन ने कब्जे के आरोप में कटीले तार से 2019 में घेर दिया था। इस पर सुप्रीम कोर्ट ने जिला प्रशासन को तार हटाने का आदेश दिया है। रणबीर कपूर की कमबैक फिल्म शमशेरा बॉक्स ऑफिस पर फ्लॉप साबित हुई है। शमशेरा में रणबीर का डबल रोल है और उनके साथ वाणी कपूर संजय दत्त लीड रोल में नजर आए हैं। अच्छी स्टार कास्ट होने के बाद भी ये फिल्म को फ्लॉप होने से नहीं बचा पाए है। रणबीर की शमशेरा को 50 करोड़ के क्लब में शामिल होने में परेशानी आ रही है। रिपोर्ट्स की माने तो शमशेरा ने छठे दिन करीब एक दशमलव पाँच शून्य से दो दशमलव एक शून्य करोड़ का बिजनेस किया है, जिसके बाद टोटल कलेक्शन उनतालीस करोड़ हो जाएगा। एशिया कप की मेजबानी वेन्यू को लेकर सभी अटकलों पर अब लगाम लग गया है। एशियन क्रिकेट काउंसिल ने बयान जारी कर कंफर्म कर दिया गया है कि 27 अगस्त से शुरू होने वाला एशिया कप अब यूएई में ही होगा। आज दुनिया भर में मनाया जाने वाला विश्व प्रकृति संरक्षण दिवस एक महत्वपूर्ण दिन है जो हमें हमारे जीवन में प्रकृति के महत्व की याद दिलाता है और इसे संरक्षित करने के लिए प्रोत्साहित करता है। विश्व प्रकृति संरक्षण दिवस प्राकृतिक संसाधनों के महत्व के बारे में लोगों में जागरूकता पैदा करने के उद्देश्य से मनाया जाता है। पूरी दुनिया के मौसम और जलवायु में तेजी से परिवर्तन हो रहा है। पृथ्वी का औसत तापमान बढ़ता जा रहा है। ऐसे में अब समय आ गया है जब हम सबको पूरी गंभीरता और जवाबदेही के साथ प्रकृति के संरक्षण के बारे में सोचना होगा।